नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि नेचर फोटो एडिटर एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो कि नेचर फोटो एडिटर एप्लीकेशन क्या है और इस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस, सबसे पहले इसके लिए क्या करना होगा, प्ले स्टोर के अंदर जाना है और प्ले स्टोर में जाने के बाद नेचर फोटो एडिटर एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद अगर आप इस एप्लीकेशन के रिव्यूज़ वगैरह देखना चाहते हो तो नीचे की साइड में देख सकते हो थ्री पॉइंट नाइन इसको स्टार मिले हुए, वन थर्टीन थाउजेंड इसके रिव्यूज़ है। रेटेड देख सकते हो यहाँ पर थ्री प्लस रेटेड, पचास लाख प्लस इसकी जो डाउनलोडिंग है। अब गाइस मैं आपको बता देता हूँ कि इसके अंदर आपको जो है क्या क्या फीचर मिलने वाले हैं। तो इसके अंदर बहुत सारे आपको फीचर मिलेंगे। फोटो एडिटर एप्लीकेशन है, इसके अंदर बहुत सारे इफेक्ट है, टेक्स्ट है, नेचर इफेक्ट है, यहाँ पर बहुत सारे अलग अलग आपको जो है यूज़ करने के लिए मिल जाते हैं। तो कैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। अब जैसे ही हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर थोड़ा सा आपको वेट करना है। वेट करने के बाद यहाँ पर गाइस थोड़ा सा फर्स्ट टाइम एप्लीकेशन जो है लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद ये एप्लीकेशन हमारे सामने आ जाएगी। उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे कैसे इसे यूज़ करना है। तो सबसे पहले देखते हो यहाँ पर नेचर फ्रेम है, उसके बाद यहाँ पर देखते हो फोटो कॉलेज है, उसके बाद फोटो इफेक्ट है, बहुत सारे ऑप्शन हमें जो देखने को मिल जाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम एल्बम के ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर हम जो है फोटो सेलेक्ट करेंगे, ठीक है ना। एल्बम के ऊपर हमने क्लिक कर लिया, फिर से एल्बम के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखते हो नेचर फोटो और फोटो इफेक्ट वाले दो ऑप्शन हमारे सामने यहाँ पर जो है आ रहे हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर नेचर फ्रेम के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से जो फोटो सेलेक्ट करेंगे, जो भी फोटो आपको लेनी है आप गैलरी से फोटो ले लीजिए, ठीक है ना। फॉर एग्जांपल हम क्या करते हैं, ये वाली फोटो लेते हैं, ठीक है ना। एग्जांपल के लिए मैंने ये वाली फोटो सेलेक्ट कर ली। अब यहाँ पर इसे जो है क्रॉप करना कर सकते हो, एग्जैक्ट कर सकते हो, नेक्स्ट करेंगे। और उसके बाद यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ इसके अंदर बहुत सारे अलग अलग जो है फ्रेम हमें जो है देखने को मिल जाते हैं, ठीक है ना। तो देख सकते हो बहुत सारे अलग अलग फ्रेम होगी, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो ये वाली फ्रेम है, ये वाली फ्रेम है, बहुत सारे अलग अलग फ्रेम होगी जिसके अंदर आप फोटो को इस तरह से जो है एडजस्ट भी कर सकते हैं, ठीक है ना। बहुत सारी अलग अलग फ्रेम हमें जो है यहाँ पर देखने को मिल जाती है। जैसे नेचर वाली फ्रेम है तो वो यहाँ से जैसे भी आपको सेट करनी है आप अपने हिसाब से यहाँ पर जो है सेट कर पाएंगे, ठीक है ना। फोटो को एडजस्ट कर सकेंगे, जैसे इस तरह से यहाँ पर आप देखते हो फोटो को एडजस्ट करेंगे। जैसे भी आपको फोटो एडजस्ट करनी है आप फोटो को इस तरह से जो है एडजस्ट कर पाएंगे, ठीक है ना। बहुत सारे इसके अंदर फीचर मिलते हैं जिसके अंदर आप जो है इस तरह से अपनी फ़ोटो को जो है एडजस्ट कर पाएंगे, ठीक है ना। ऐसे जैसे कि यहाँ पर आप देखते हो इस तरह से आप अपनी फ़ोटो को यहाँ पर एडजस्ट भी कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर देखते हो आपको जो है फ्रेम का ऑप्शन मिलता है, फ्रेम इस तरह से चेंज होगी। कलर का भी ऑप्शन मिलता है, कलर चेंज करना है, फिल्टर है, फिल्टर भी आप जो इसके अंदर लगा सकते हो, जो भी फिल्टर लगाना लगा, स्टिकर्स लगाने लगा सकते हो, इमोजी है, नेचर और भी इसके अंदर है। और उसके बाद टेक्स्ट का भी ऑप्शन है, टेक्स्ट टाइपिंग करके टेक्स्ट ऐड करना वो भी कर सकते हैं। उसके बाद ऊपर की साइड में टिक पे क्लिक करेंगे तो फोटो जो रहेगी हमारी जो है सेव हो जाएगी, गैलरी के अंदर जो सेव हो जाएगी, ठीक है ना। तो सेव हो चुकी है, इसे देखना है तो इसके ऊपर क्लिक करके आप जो है इसे देख पाएंगे।
उसके बाद यहाँ से बैक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर फोटो कॉलेज वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करके आप जो है मल्टीपल फोटो को एक फ्रेम में ऐड करना चाहते हो तो यहाँ से आप जो है ऐड कर पाएंगे, ठीक है ना। जैसे कि एग्जांपल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, कॉलेज फोटो के, के अंदर क्या रहता है कि बहुत सारी फोटो को आप एक फोटो के अंदर जो है ऐड कर पाते हैं, ठीक है ना, तो वो कॉलेज फोटो। उसके बाद ये फोटो इफेक्ट वाला ऑप्शन है, इसके अंदर आप जो है फोटो इफेक्ट इसके अंदर जो है ले सकते हो, ठीक है ना। मतलब इस तरह का जो है फोटो है उसके अंदर इफेक्ट आप जो है इस तरह के लगा सकते हो, तो आपको लगाने हैं तो आप इस तरह से इफेक्ट जो है लगा लीजिए, ठीक है ना। तो इस तरह से इसके अंदर तीन ऑप्शन मिलते हैं। एक तो है नेचर नेचर फ्रेम आप लगा सकते हो अपनी फोटो में, जिसके एडिट कर सकते हो, उसके अंदर भी बहुत सारे फीचर है, इफेक्ट वगैरह लगाना लगा सकते हो। फोटो कॉलेज का भी ऑप्शन मिलता है और फोटो इफेक्ट का भी ऑप्शन इसके अंदर जो आपको मिल जाता है। तो चलिए मैं आपको फोटो कॉलेज भी करके बता देता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपको जो एग्जाम्पल के लिए मैं आपको फोटो बता देता हूँ कि ये वाली फोटो मैं यहाँ पर लेता हूँ, दो तीन फोटो यहाँ पर आपको लेनी है, जिसके बाद यहाँ पर आप जो है फोटो कॉलेज यहाँ पर जो है सेट कर पाएंगे, ठीक है ना। तो चलिए हम क्या हम क्या क्या करते हैं, इसके अंदर दो तीन फोटो लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर हम जो जैसे एग्जांपल के लिए ये वाली एक फ़ोटो लेती, दो फोटो हमने ले ली। उसके बाद यहाँ पर और भी फोटो लेंगे, जैसे कि और भी फोटो ऐड करनी है तो इसके अंदर कर सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैंने सिर्फ दो फोटो लिए इसके। उसके बाद यहाँ पर अलग अलग फ्रेम होगी, जैसे ही आप सेट करना चाहते हो उसी प्रकार से यहाँ पर आप दो फोटो की फ्रेम आपको जो है देखने को मिल जाती है, ठीक है ना। बहुत सारे अलग अलग फ्रेम आपको जो है मिल जाती है, जैसे भी अपने हिसाब से आपको करनी है उस हिसाब से आप जो है फोटो की फ्रेम को यहाँ पर जो है सेट कर पाएंगे, ठीक है ना। जैसे भी करना। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना होगा, बैकग्राउंड चेंज करना है, बहुत सारे इसके अंदर भी ऑप्शन आपको जो है मिल जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो ये भी फोटो आपकी गैलरी के अंदर जो है सेव हो जाती है। तो इस तरह से गाइस आप अपने फ़ोन में Nuture Photo Editor एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं।